हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? तो आज हम आपके साथ बहुत ही कुरकुरी और मज़ेदार रेसिपी शेयर करेंगे। इसे खाने के बाद आप पुराने सारे नाश्ते बनाना बिल्कुल भूल जाएंगे, हर बार यही बनाना पसंद करेंगे। और बनाना भी इन्हें बहुत ही ज़्यादा आसान है, सिर्फ दो चीज़ों से बनकर ये तैयार हो जाते हैं। आप इन्हें सुबह ब्रेकफास्ट में या शाम की चाय के साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। चलिए तो फटाफट से इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं। आलूओं को छीलकर हमने पानी में डाल दिया है, जिससे ये आलू काले ना पड़े। तो दोनों आलूओं को हमें ग्रेट करना है। तो जिस साइड बड़े वाले छेद हैं उस साइड से हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं, जिससे आलूओं के हमें थोड़े से बड़े-बड़े लच्छे मिलेंगे। आलू हम सभी के घरों में होता ही है। तो ये देखिए, सारा आलू इसी तरह से हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसे हम दो से तीन बार अच्छे से पानी से धुल लेंगे, जिससे आलूओं में जितना भी स्टार्च होगा वो निकल जाएगा। तो ये देखिए, आलूओं को हमने दो से तीन बार अच्छे से धुल लिया है और इनको हमने पानी में ही डाल दिया है, जिससे ये काले ना पड़े। तो अब यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे हमने ग्रेट करके डाला है, और तीन से चार हरी मिर्च जिनको हमने बारीक काट कर डाल दिया है। लाल मिर्च का यूज हम नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पर हरी मिर्च हमने थोड़ी ज़्यादा डाली है। अच्छे से तीनों चीज़ों को अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और एक ही चम्मच इसमें हमने सफ़ेद वाला तिल डाला है। लो फ्लेम पर इसे कुछ सेकंड के लिए चला लेते हैं और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए। तो ये हम यहाँ पर इस कटोरी से दो कटोरी पानी डालेंगे। आधा चम्मच नमक डाल दिया है और चौथाई चम्मच इसमें हमने काली मिर्च पाउडर डाल दिया है और साथ में ही डाल देंगे ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से सभी को मिक्स करेंगे और पानी में एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए, पानी में उबाल आ चुका है। तो अब हम डालेंगे आलू के लच्छे। इनको हमने स्टेनर में निकाल दिया था, जिससे इनका सारा पानी निकल जाए। आलूओं को भी चलाते हुए हम मिक्स कर लेंगे। इनको हमें पकाना नहीं है, बस अच्छे से इनको पानी में मिक्स कर लेते हैं। तो अब इसमें डालेंगे हम सूजी। तो जिस कटोरी से हमने पानी डाला था उसी कटोरी से एक कटोरी हम इसमें सूजी डाल देते हैं। तो मोटी बारीक यहाँ पर आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। गैस की फ्लेम आप लो कर दीजिएगा और लो फ्लेम पर ही अच्छे से चलाते हुए सूजी को हम मिक्स करेंगे।
जल्दी जल्दी आप इसे चलाते हुए मिक्स करिएगा, जिससे सूजी के इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। और इसको इसी तरह से चलाते हुए हम गाढ़ा करेंगे जब तक कि सूजी कढ़ाई ना छोड़ने लगे और इसका एक डो ना बन जाए। तो ये देखिए बहुत ही जल्दी सूजी सारा पानी सोख लेती है। तो ये देखिए इसका एक डो बनकर तैयार हो गया। तो ज़्यादा अब इसे हम नहीं पकाएंगे, बस इसी तरह से इसे ढककर हम 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे भाप में भी ये सूजी पक जाएगी और गैस हमने बंद कर दी है। चलिए तो एक बार सूजी को हम देख लेते हैं। ये देखिए सूजी हल्की सी ठंडी हो गई है, तो इसको हम एक बर्तन में पलट लेते हैं और अब इसको हम थोड़ा सा मसलेंगे। तो हाथों पर हल्का सा आप तेल लगा लीजिएगा और इसे अच्छे से मसल लेंगे, जिससे nashta जो हमारा बनेगा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा और उसमें क्रैक्स नहीं आएंगे। तो ये देखिए इसको हमने अच्छे से मसल लिया है। अब हाथों पर दोबारा से तेल लगाएंगे और नींबू के आकार का एक गोला बनाएंगे और इसको हम बड़े का शेप देंगे। पहले हथेलियों से इसको गोल कर लेते हैं और फिर एक उंगली में थोड़ा सा तेल लगाकर इसमें होल कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से एक बड़ा बनकर तैयार हो गया और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में भी ये बड़े। तो सारे बड़ों को बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार करेंगे। तो दूसरा बड़ा भी बिल्कुल इसी तरह से बना लेते हैं। हर बार आप हथेलियों पर हल्का सा तेल ज़रूर लगाइएगा, जिससे ये डो आपके हाथों में चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए सारे बड़े बनकर तैयार हो गए। आप इस तरह से इन बड़ों को बनाकर एयर टाइट डब्बे में तीन से चार दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते और जब आपको खाने हो तो आप इन्हें फ्राई कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हम इन्हें तुरंत ही फ्राई करने जा रहे हैं। तो कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए हमने रख दिया है। इन बड़ों को फ्राई करने के लिए हमें तेज़ गरम तेल की ज़रूरत है। जब तेल खूब तेज़ गरम हो तब आप इन बड़ों को डालिएगा और एक बार में जितने बड़े आते हैं उतने बड़े हम कढ़ाई में डाल देते हैं। और जब इन पर एक साइड से हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा तब इनको हम पलट लेंगे। सूजी पर कलर आने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इन बड़ों को सिकने में आपको चार से पाँच मिनट लग जाएंगे। तो ये देखिए बड़ों पर हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो इनको पलटकर एक मिनट के लिए हम और फ्राई कर लेते हैं, जिससे इन पर बढ़िया गोल्डन कलर आ जाए। तो ये देखिए बड़े हमारे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और इन पर बहुत सुंदर कलर आया है। तो चलिए इन बड़ों को हम निकाल लेंगे और बाकी के बड़ों को भी बिल्कुल इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। ये बड़े ऊपर से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे और अंदर से उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं। तो ये लीजिए सारे बड़े बनकर तैयार हो गए। तो इनको हमने धनिया की चटपटी सी चटनी के साथ सर्व किया है।
तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो एक बड़ा हम आपको तोड़कर दिखाते हैं। तो ये देखिए, ऊपर से जितना कुरकुरा अंदर से ये उतना ही सॉफ्ट और जालीदार। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जल्दी एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.